इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री मदन भाई रेखाबेन हुमड़, रूपेन प्राची हुमड़, अनगवीर आर्शवीर हुमड़, रिक्ता विशाल सेठी, आरिका अर्जुन सेठी।
भव्य आत्माओं, आजादी का पर्व है, स्वतंत्रता दिवस है। हम तो वो लोग हैं जिन्होंने आजाद भारत में जन्म लिया और आजाद भारत में ही हम जी रहे। गुलामी क्या होती है, गुलामी के दुख क्या होते हैं, गुलामी के दिनों में हमारे पूर्वजों ने कैसा जीवन जिया है, इसका अनुभव हमें नहीं। हम तो स्वतंत्र भारत में सांस लेने वाले लोग हैं। गुलामी क्या होती है ये तो सिर्फ वे जानते हैं जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपनी जान दी है। साथियों, आज का दिन महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारे देश के उन वीर जवानों का सपना साकार हुआ था और आज के दिन देश ने स्वतंत्रता के बीच पहली सांस ली। उस समय उन्हें लगा था कि हकीकत में हम आज ही जिंदा हुए हैं, आज ही जन्मे हैं। भारत के जन्म के साथ साथ हमारा जन्म हुआ था। साथियों, जब तक हम अतीत का अध्ययन नहीं करेंगे, जब तक हम शहीदों की शहादत को नहीं पढ़ेंगे और समझेंगे, तब तक स्वतंत्रता का, आजादी का मकसद हम नहीं समझ सकते। आज यदि स्वतंत्र होने के बाद भी हम अन्य देशों पर यदि आधारित है तो समझिए अभी हम परतंत्र ही हैं। दूसरों के निवालों में पलने वाला गुलाम ही होता है। अभी आत्मनिर्भर भारत की जो परिकल्पना चल रही है, एक समय था जब हमसे कहा जाता था कि स्वदेशी अपनाओ, देश बचाओ। सरकार ने अभियान चलाया, बड़े बड़े आयोजन हुए, देश के प्रधानमंत्री ने संदेश दिया, लोगों को प्रेरित किया, लेकिन ये कार्यक्रम भी एक जश्न बनकर के समाप्त हो। हमारी मानसिक गुलामी इतनी ज्यादा है कि हम उससे बाहर निकल ही नहीं पा रहे। हमें अपने देश में बनी हुई चीजें रास नहीं आती। विदेशों की जो चीज है उसे हम बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लेते हैं, स्वीकार कर लेते हैं। इसका दुष्परिणाम क्या होता है पता है ना? जब हम विदेशी चीजों का यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो हमारी भारतीय मुद्रा विदेशों के भंडार में चली जाती है और आर्थिक रीति से हमें कमजोर करती। हमारे देश की चीजें हमें पसंद नहीं है और विदेशों की चीजों को हम गले लगाए हुए। देश की तारीफ हमसे होती नहीं है। बाहर कोई घूमने चला जाए तो वहां पर क्या सफाई है, क्या स्वच्छता है, क्या नीट क्लीन है, अरे गजब का ही हिसाब क्या कहें।
उनके देश को यदि स्वच्छ बना करके रखा तो किसने? वहां के नागरिकों ने। और अपने देश को गंदा करके रखा तो किसने? उसके नागरिकों ने। कोई दूसरा गुनहगार नहीं है। हम ही तो अपने घर का कचरा घर के सामने फेंक देते हैं, हम ही तो डस्टबिन में बराबर तरीके से कचरे को नहीं डालते हैं। क्या करे सरकार, जी जान लगाती है कि आखिर उनके यहां ऐसा है तो क्यों और हमारे यहां ऐसा है तो क्यों? क्या हमारा देश वैसा नहीं हो सकता? वो लोग तो थोड़े थोड़े लोग हैं। किसी देश की आबादी 15 करोड़ है, किसी की 20 करोड़ है, किसी की 30 करोड़ है, थोड़े से लोग हैं। और जितने लोग होंगे हाथ उतने कम होंगे। हम तो 140 करोड़ है और 140 करोड़ का मतलब होता है 280 करोड़ हाथों का होना। इतने हाथ मिलकर के कितना काम कर सकते हैं, विचार करने जैसा। दूसरों की तारीफ करने का मतलब है आप खुद की निंदा कर रहे। क्या वो अच्छे हैं इसका मतलब? बोलो, वो देश बहुत अच्छा है इसका मतलब, वहां पर स्वास्थ्य चिकित्सा बहुत अच्छी है इसका मतलब, वहां पर शिक्षा बहुत अच्छी है इसका मतलब। विचार करो, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? हम। हर व्यक्ति सरकारी नौकरी चाहता है, हर व्यक्ति नौकरी चाहता तो सरकारी, लेकिन अपने बच्चों को वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहे। खुद सरकारी स्कूल में नौकरी चाहता है ताकि सेवन वेतन आयोग का उसे लाभ मिल सके। वहां पर करना धरना कुछ ना पड़े, पैर फैला करके दिन भर आराम करो, बच्चों से ही काम करवाओ, झाड़ू लगवाओ और उनसे खाने पीने की चीजें मंगवाओ, इत्मीनान से खाओ, वहीं पर पंखा चला करके लेट जाओ। सेवन वेतन आयोग सरकार तुम्हें 80-90 हजार, 1 लाख और उससे प्लस पैसा देगी। सरकारी नौकरी चाहते हैं, उसके बाद आपको पेंशन मिलेगी।
लेकिन बच्चे को पढ़ाने की बात आती है तो मेरा बच्चा प्राइवेट स्कूल में पढ़ेगा, प्राइवेट में अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ेगा, महंगे से महंगे स्कूल में पढ़ेगा, कोई तकलीफ नहीं। क्यों? शिक्षक आप बन रहे हैं सरकारी स्कूल में, बच्चे को पढ़ा रहे हैं प्राइवेट स्कूल में। क्या वजह है? इसका मतलब है आप सरकार से लेना तो चाहते हैं लेकिन अपने देश के बच्चों को देना नहीं चाहते हैं। यदि हमारे सरकारी टीचर बराबर तरीके से पढ़ाने लगे तो फिर देखिए आप, हम तो उस जमाने में पढ़ कर के आए हैं जब गांवों में प्राइवेट स्कूल होते ही नहीं। उस समय पढ़ा है हमने, जब प्राइवेट स्कूल होते ही नहीं थे और सरकारी स्कूल में पढ़ते थे। और हमारे टीचर हमें इतने अच्छे से पढ़ाते थे, हमारे शिक्षक हमें इतने अच्छे से पढ़ाते थे कि हम उस समय अपने स्कूल में टॉप करते थे। क्या हुआ? उस समय के सरकारी स्कूल के टीचर प्राइवेट स्कूल की तरह सरकारी स्कूल में पढ़ाते थे और उसी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे कोई महात्मा गांधी बनता था, कोई जवाहरलाल नेहरू बनता था, कोई लाल बहादुर शास्त्री बनता था, कोई सरदार वल्लभ भाई पटेल बनता था। उसी स्कूल में पढ़ के तो बने ना। आज भी यदि मैं आचार्य प्रज्ञा सागर बन करके बैठा हूं तो सरकारी स्कूल में पढ़ करके ही निकल करके आया। शिक्षा का स्तर हमारे शिक्षकों ने गिराया। क्यों? क्योंकि वर्तमान के सरकारी कर्मचारियों को लक्ष्मी से प्रेम हो गया है, सरस्वती की परवाह नहीं है। सेवक है सरस्वती के और चाहत है लक्ष्मी की। कैसे काम चले? मैं आप सबसे, चिकित्सा की भी यही स्थिति है। सरकारी अस्पतालों को स्थिति देख लो तो वो असली पाताल लगते। क्या सरकारी अस्पताल असली पाताल लग, वहां कोई व्यवस्था ही नहीं है, बेड ही नहीं है। बेड है तो उनमें बिस्तर गद्दे नहीं है, और गद्दे हैं तो ऐसी दशा हो गई कि उनमें बैठने की लेटने की इच्छा नहीं होती है। बेडशीट की स्थिति बड़ी खराब हो चुकी है, बदबू अलग मार रहे हैं, चारों तरफ से सीलन आ गई है, रहने की स्थिति नहीं है। मच्छरों का वहां पर एकदम से आतंक छाया हुआ है। जिस डेंगू से परेशान होकर के एडमिट होने गए थे वहां से डबल डेंगू लेकर के आ गए। क्या हुआ? नौकरी सरकारी, तो सरकारी नौकरी पाकर के आप सरकार की नहीं, आपको देश की सेवा का अवसर मिला है, तो आप अपने पद पर रहते हुए बिल्कुल नेक निष्ठा और ईमानदारी से देश की सेवा करो। सभी लोग पहुंच रहे हैं ऊपर तक। प्रशासन में कितने लोग हैं, विचार करना। साथियों, देश को समृद्ध बनाने की जिम्मेदारी सरकारी तंत्र से जुड़े हुए लोगों की है। अपनी पेटी, अपनी तिजोरी, अपनी जेब भरने का सपना मत देखो। देश हमारा खुशहाल कैसे हो, इस पर चिंतन करो, इस पर विचार करो, इसकी आवश्यकता है। साथियों, मैं सोचता हूं, मैं विचारता हूं कि क्यों हम वह कर रहे हैं जो देश को परतंत्र करने का कार्य है। बड़ी मुश्किल से आजादी मिली है, लाखों लोगों ने अपनी जान दी है, लाखों लोग महीने महीने तक जेलों में यातनाओं को सहन करते रहे हैं। भरी जवानी में जिन्हें फांसी के फंदे पर लटका दिया गया है, खाली भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुखदेव के नारे लगाने से, उनकी कहानियां पढ़ने से काम नहीं चलेगा। सोचो कि इंकलाब जिंदाबाद कह करके भरी जवानी में फांसी के फंदे पर झूल गए, सिर्फ हमें स्वतंत्रता का आनंद मिल सके इसलिए, अन्यथा सरेंडर कर देते, अपनी जिंदगी तो जीते, उनका परिवार खुशहाल होता। लेकिन अपनी माँ बाप की परवाह ना करके, अपने संसार के सुख की परवाह ना करके फांसी के फंदे पर झूल। मंगल पांडे जैसे लोग एकदम विद्रोह की आवाज बन जाते हैं और छाती पर गोली खाने को तैयार हो जाते। विचार कर, गजब के लोग हुए ये। सावरकर जैसे को काला पानी की सजा दे दी गई, सालों साल जेल में बंद, बैठने की परमिशन नहीं, लेटने की परमिशन नहीं, सालों साल बंधनों से बांध करके खड़ा रखा गया। वहीं पर मलमूत्र का क्षेपण करना और वहीं पर उन्हें खाना पीना है। खाने पीने के लिए भी 24 घंटे में सिर्फ 100 ग्राम पानी दिया जाता था। विचार करना, 100 ग्राम पानी क्या होगा उससे? 100 मिलीलीटर। इससे ही तुम्हें दिन निकालना है। खाने के लिए छोटे छोटे दोनों में कुछ दाने दे दिए जाते थे, उससे जीवन निकालना है। सावर करना है। जेल की दीवारों पर इतनी कविताएं लिख डाली, इतनी कविताएं लिख डाली, इतने गीत लिख डाले कि ऐसे वॉल्यूम तैयार। कुछ नहीं था उनके पास देश के लिए। साथियों, सुभाष चंद्र बोस को याद करो। जय हिंद सेना बनाने के पश्चात जब वो आगे आए और देश से एक ही बात कही, क्योंकि गांधी जी शांति के पक्षधर थे। वो कहते थे कि शांति से हम देश को स्वतंत्र करेंगे, लेकिन सुभाष चंद्र बोस का तो खौलता हुआ खून था, उन्हें इस पर विश्वास नहीं। उन्हें लगता था कि जब मेरी आंखों के सामने हमारे लोगों को कत्लेआम कर दिया जाता है, खून की नदियां बहा दी जाती हैं, और हम इनसे शांति की गुहार करें, अहिंसा की बात करें तो व्यर्थ है। इसलिए सुभाष चंद्र बोस को कहना पड़ा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। साथियों, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी की परवाह नहीं की, सिर्फ हम आजाद भारत में जन्म ले सकें, आजाद भारत में जी सकें, इसलिए उन्होंने तिरंगे की आन बान शान को बनाए रखा और बचाए रखा।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री मदन भाई रेखाबेन हुमड़, रुपेन प्राची हुमड़, अनगवीर आर्शवीर हुमड़, रिक्ता विशाल सेठी, आरिका अर्जुन सेठी।